हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा haryana board class 10 Math के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस 2024 के लिए। शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL Chapter. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आपको haryana board class 10th के किसी भी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या मॉडल पेपर सॉल्यूशन की वीडियो देखनी है, डिस्क्रिप्शन में Playlist का लिंक मिल जाएगा, वहां से देख सकते हो। उसके अलावा आपको एक वेबसाइट बता देता हूं, गूगल पर जाकर सर्च कर लेना C C L chapter dot com। इस वेबसाइट पर आपको क्लास टेंथ के लिए important question, old question paper, model paper, syllabus marking scheme सब कुछ मिलेगा। उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आपके लिए बना रखे हैं, इनकी आंसर की भी आपको मिलेगी, सारे सब्जेक्टों की, जो भी सब्जेक्ट के एग्जाम्स आएंगे। इसी वेबसाइट से मैं आपको पढ़ा भी रहा हूँ, ये देख लो, इसी वेबसाइट से है, यही वेबसाइट आपके सामने आएगी। अगर आपको खरीदना हो तो यहाँ से शॉप वाले सेक्शन से खरीद सकते हो आंसर की को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसमें सिर्फ, ठीक है, एमसीक्यूज वगैरह जो भी चीज़ें आएंगी वो आपको pdf के अंदर मिल जाएगा। परचेज के टाइम पे कूपन यूज कर सकते हो C C L twenty five, ताकि आपको डिस्काउंट मिल जाए। और उसके अलावा अगर कुछ नहीं समझ आ रहा और आपको pdf खरीदनी है पेड वाली, पैसे वाली, तो आप यहाँ पर इसी वेबसाइट पर हमने ऐड कर रखा पेड pdf के लिए संपर्क करें। टेलीग्राम का लिंक है ये, यहाँ से भी आप खरीद सकते हो। उसके अलावा अगर फ्री में क्वेश्चन चाहिए वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। प्रैक्टिस अपनी जरूर कर लेना। अब देखते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ पे भी हमने ऐड कर रखा है, मैसेज कर देना टाइप करके अगर टेलीग्राम पे कांटेक्ट करना हो, हेलो CCL करके, ठीक है। अब देखते हैं पहला चैप्टर। इन क्वेश्चंस को जो मैं आपको बता रहा हूँ, हर चैप्टर से आठ दस क्वेश्चन है, ज़्यादा नहीं है। अगर आप इनको अच्छे से प्रैक्टिस करके जाओगे, मैं इतनी श्योरिटी से आपको कह सकता हूँ कि आपका जो पेपर है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होने वाला है। बट पढ़कर आपको ही जाना पड़ेगा, ठीक है, वो आपकी मर्जी है भाई, पढ़ते हो, मेहनत करते हो, नहीं करते हो। चैप्टर वन से देख लो, फाइंड करना है एच सी एफ फाइव टेन और नाइन्टी टू का। अब ये मत सोचना कि जो मैथ्स के अंदर मैं आपको स्टेटमेंट दिखा रहा हूँ, जैसे पाँच सौ दस है तो पाँच सौ दस की जगह बजाय कुछ और स्टेटमेंट भी दी जा सकती है आपको, लेकिन ये इस टाइप का जो क्वेश्चन है वो आपको ज़्यादा चांस है इस चैप्टर से देखने को मिलेगा, ठीक है ना। ये चीज़ इसी टाइप से जो है क्वेश्चन, क्योंकि कुछ भी दे देंगे आपको लॉजिक पता होना चाहिए कैसे उसको अटेम्प्ट करना है, क्या क्या प्रोसेस है, स्टेप्स है, वो चीज़ें पता होनी चाहिए। और इसीलिए आपको कम क्वेश्चन दे रहे हैं हम, ठीक है। और हम कोशिश वो कर रहे हैं कि चांस रहे कि आपके जो क्वेश्चन है ना वो सेम टू सेम भी आपको एग्जाम में देखने को मिले, तो उससे बढ़िया बात और क्या ही चाहिए आपको, ठीक है। प्रूव करना है कि रूट फाइव जो है इरेशनल नंबर है, रूट थ्री इरेशनल नंबर है, root two, three root two, five minus three root two, ये सारे इरेशनल नंबर साबित करने हैं। So that seven plus root five is irrational number. इस टाइप का क्वेश्चन इस चैप्टर से हाईएस्ट चांस है, बट इक्वेशंस बदली जा सकती है। हमने जो इंपॉर्टेंट इक्वेशन है जो एग्जाम में पूछते हैं वो है आपकी ये चार वाली, ठीक है, नीचे भी कुछ दे रखी है, अगर सारों को प्रैक्टिस करोगे और भी बढ़िया से आपको आ जाएगा। उसके अलावा है express three eight two five as a product Of a prime factor. इस तरीके से भी क्वेश्चन आ सकता है। वैल्यूज मैंने बता दिया है, बदली जा सकती हैं, उनको ये मत मान के चलना कि फिक्स है, बट उनका जो कंसेप्ट है, उनका जो प्रोसेस है वो बिल्कुल सेम रहेगा। सोल्व, सोल्विंग जो टेक्निक है वो आपको सेम अप्लाई करनी है, सेम फॉर्मूला सब कुछ सेम रहेगा, बट आपको पता ये होना चाहिए ना किस टाइप का क्वेश्चन आएगा, क्योंकि चैप्टर के अंदर तो अलग अलग टाइप के क्वेश्चन होते हैं बहुत सारे, तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे, ठीक है। चैप्टर टू देख लो, polynomial. Find a quadratic polynomial, the sum and product of whose zeros are minus three and two respectively. Find the product of zeros of quadratic polynomial. आपको polynomial दे रखा है x square plus seven x plus ten, इसका जो है प्रोडक्ट आपको निकालना है। Find a quadratic polynomial with the given number as the sum and product of its zeros respectively, find, uh, five and three. अब यहाँ पे थोड़ा अलग टाइप से था, यहाँ पे थोड़ा अलग टाइप से, हमने सारे टाइप के ऐड कर रखे हैं questions. Find the quadratic polynomial whose zeros are minus three and five. Product of roots of the quadratic polynomial, ये जो है इक्वेशन दे रखी है, बदली जा सकती है, जो कि मैंने बता ही दिया आपको, उसका जो है क्या रहेगा। Sum of root of the quadratic polynomial equation के हिसाब से क्या रहेगा। Find the sum of zeros of quadratic polynomial x square minus two x minus eight. Chapter three देखो, pair of linear equation in two variables. Solve the following pair of linear equation. दो इक्वेशन दी जाएंगी, उनको सोल्व करना है लीनियर इक्वेशन के जो है पेयर्स को। For what value of k does the following pair of linear equation have infinite number of solution. यहाँ पे एक स्टेटमेंट दे रखी है, इसमें के की वैल्यू आपको यूज करनी है, और एक स्टेटमेंट यहाँ पे दे रखी है two x plus three y seven के बराबर रहेगा आपका। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन देखते हैं, the pair of linear equation जो है आपको दे रखी है दो इक्वेशंस, आपको बताना है कि कंसिस्टेंट है या फिर इनकंसिस्टेंट है। For what value of k does the pair of linear equation, दो इक्वेशन दे रखी है आपको, हैज यूनिक सॉल्यूशन। वहां पे था इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन, यहाँ पे है यूनिक सॉल्यूशन। यहाँ पे भी सेम ऐसा ही है, के की वैल्यूज दे रखी है आपको, स्टेटमेंट दे रखी है और नो सॉल्यूशन के लिए आपको निकालना है। अब देखो क्वेश्चन को प्रैक्टिस करोगे ना, आपको पता होगा भाई नो सॉल्यूशन आएगा तो इस तरीके से सॉल्व करना है, यूनिक सॉल्यूशन बोलेंगे तो ऐसे सॉल्व करना है। इसीलिए हमने कोशिश ये करी है कि आपको कम से कम क्वेश्चन पढ़ने पड़े। अगर आप ये जो क्वेश्चन है ना सिर्फ इनको ही सॉल्व करके चले जाते हो ना एग्जाम में अच्छे से समझते हुए, ठीक है, आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा, आपका मैथ में बढ़िया स्कोर जाएगा, ठीक है, वो हम श्योरिटी से कह सकते हैं। बट आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, कंसेप्ट को समझ के जाना पड़ेगा। ऐसा ना हो कि एग्जाम में जाके वही भूल गए कि करना क्या था इस क्वेश्चन में। सोल्व करना है, दो इक्वेशन दे रखी है हमको, इनको सोल्व कर दो बस simply. If we add one to the numerator and subtract one from the denominator, a fraction reduces to one. Fraction जो है वो वन से घट जाती है। It becomes one by two if we only add one to the denominator, find the fraction. तो हमको वो फ्रैक्शन निकालनी है कौन से वाली है, यानी कि पहले इक्वेशंस बनाने पड़ेंगे आपको, उसके बाद आगे सोल्व होगा ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, five years hence the age of Jacob will be three times than that of his son. उसके बेटे से तीन साल बड़ी है, हो सकता है वो तीन गुना जैसे बोल रहे हैं, फाइव टाइम्स बोल दे, टू टाइम्स बोल दे, है ना, कुछ भी स्टेटमेंट रखी जा सकती है यहाँ पे वैल्यूज की। Five year ago Jacob age was seven times that of his son, what are their percent present age, उनकी प्रेजेंट एज आपको कैलकुलेट करनी है। Five year ago Nuri was thrice as old as Sonu, ten year later Nuri will be twice as old as Sonu. How old are Noori and Sonu, same ऐसा ही है लॉजिक पे क्वेश्चन, बट आपको प्रैक्टिस के लिए हमने एडिशनल दे रखे हैं जिनके चांसेस रहते हैं, ठीक है, ताकि तुम अच्छे से प्रैक्टिस करके जाओ। The sum of digit of two digit number दे रखा है नाइन है, also nine times this number is twice the number obtained by reversing the order of the digit, find the number. तो हमको नंबर फाइंड करना है, स्टेटमेंट को उल्टा करते हैं तो ऐसा ऐसा बनेगा, वो समझते हुए करना है। पेपर आपका दोनों मीडियम में आएगा, जैसा कि पता है हिंदी और इंग्लिश में, तो समझ लेना स्टेटमेंट को पहले अच्छे से, बिना स्टेटमेंट को क्वेश्चन को समझे अटैम्प्ट करने मत लग जाना सीधा, क्योंकि फिर गलती करने के चांस बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला चैप्टर देखते हैं, quadratic equation. Find the root of quadratic equation by factorisation method. ये हमको स्टेटमेंट दे रखी है, इसके फैक्टराइजेशन मेथड की हेल्प से जो है रूट निकालने हैं आपको इस इक्वेशन के। For what value of k the root of quadratic equation, equation दे रखी है आर इक्वल, किसमें जो है बराबर रहेंगे। Sum of root of quadratic polynomial seven x square statement दी जाएगी और क्या रहेंगे वो रूट्स बताने हैं। फैक्टराइज द, देखो ऐसे जैसे फिल इन द ब्लैंक है ना, उसमें पूरा क्वेश्चन सोल्व करके मत दिखाना वहाँ पे एग्जामिनर को, आपको सीधा आंसर लिखना है, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि क्योंकि फिल इन द ब्लैंक जो होंगे ना तो उनमें सीधा आंसर लिखना है, उसमें सोल्व करोगे तो गड़बड़ हो सकती है थोड़ी सी, कई बार एग्जामिनर जो है अवॉइड कर देता है उस क्वेश्चन को या नंबर काट देता है, तो उस चीज़ का ध्यान रखना। रफ वर्क लास्ट के पेज पे बना लेना, लिख भी देना रफ वर्क, ठीक है। उसके बाद में जो है वहाँ पे से आप अपना सोल्व कर सकते हो और सीधा direct fill in the blank के लिए सिर्फ ये, कहीं तुम सारों में ही करे रहो, फिल इन द ब्लैंक में डायरेक्ट आंसर टेपने है, ठीक है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो है हमको यहाँ पे देखिए फैक्टराइज करनी है into linear factor, linear factor के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट निकालने हैं, बताओ क्या है। वैल्यू ऑफ के जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी है, इक्वल रूट्स के लिए हमको कैलकुलेट करना है। Find discriminant of quadratic equation, equation हमको दे रखी है। इक्वेशंस देखो ये मत सोचना ये सेम इक्वेशन आई, मैं इसीलिए इक्वेशन बोल रहा हूँ ना कि x square plus seven x minus sixty equal to zero, ये ये नहीं पढ़ रहा मैं क्योंकि मेरे को पता है भाई स्टेटमेंट ये अपनी मर्जी से बदल सकते हैं, ठीक है ना। बस आपको प्रैक्टिस करनी है इस टाइप के क्वेश्चन की। अगर आप इस टाइप के क्वेश्चन को प्रैक्टिस करोगे तभी आपके जो है एग्जाम में ऐसा नहीं लगेगा कुछ भी नया आ गया, बस आपको फिर वहाँ पे दिमाग लगाने की आदत हो जाएगी ना कि इस टाइप से का क्वेश्चन आएगा, ऐसे ऐसे अटैम्प्ट करना है, बस वही जरूरी है मैथ के अंदर आपका। हाँ ट्वेल्थ वालों की थोड़ी हालत खस्ता हो जाती है, उनको और भी ज़्यादा चीज़ें चाहिए होती है, बस टेंथ में इतनी दिक्कत नहीं होती।
Semi perimeter of a rectangular garden whose length is 4 meter more than of its width, uh, width is 36 meter. Find the dimension of the garden. Garden की dimension calculate करनी है। Find the nature of roots of the following quadratic equation. If real root exist then solve it. इस equation के हिसाब से आपको solve करना है। Find two consecutive positive integer जिनका sum जो है उस squares is 365। Two number calculate करने हैं, सम दे रखा है, प्रोडक्ट दे रखा है हमको। टू नंबर जिनका सम और प्रोडक्ट है, यहाँ पे अलग अलग दे रखे हैं ताकि प्रैक्टिस कर लो इस टाइप के क्वेश्चन की आप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, is it possible to design a rectangular mango grove whose length is twice its breadth and area is 800 metre square? If so find its length and breadth. Length और ब्रेथ आपको निकालनी है। Next question is the following situation possible. पहले पूछ रहे हैं कि पॉसिबल है भी कि नहीं है, ठीक है। तो आपको लॉजिक बताना है कि भैया पॉसिबल है या नहीं है, तो उसके हिसाब से आंसर बताना। अगर पाँच नंबर का तो अगर ऐसा क्वेश्चन पूछें तो सीधी बात है पॉसिबल है, तभी वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं, ठीक है। If so determine their present age, उनकी प्रेजेंट एज निकालनी है। यहाँ पे कंडीशन आप पढ़ लो। सम ऑफ एज जो है दो दोस्तों की एज का सम ट्वेंटी ईयर्स है। Four years ago the product of their age is year was forty eight. One side of a rectangle exceed its other side by 2 centimeter. If its area, area हमको दे रखा है, then determine the side of rectangle. Rectangle की साइड आपको कैलकुलेट करनी है। नेक्स्ट Chapter देखते हैं arithmetic progression. If the sum of first 7 term of AP is 49 and the sum of first 17 term uh, is uh, 289, यहाँ पे टर्म्स की नंबरिंग बदली जा सकती है, यहाँ पे सम्स की वैल्यू बदली जा सकती है। Then find the sum of n term of AP. N term के लिए कैलकुलेट करना है आपको। अगर ध्यान दे ध्यान दोगे मैथ के क्वेश्चंस पे, सभी पे मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं मिलेगा लिखा हुआ, जैसे नीचे वाले हैं जिन पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है उनके चांस ज़्यादा है उस टाइप के क्वेश्चन के आने के, ठीक है। अगर ज़्यादा नहीं पढ़ पाते पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट वालों को प्रेफरेंस करना। बाकी मैं तो एडवाइस करूँगा कि भाई एक बार सारे प्रैक्टिस कर लेना, pdf बना रखी है आंसर के साथ में, अब वो आपकी मर्जी है भाई, पैसे दे के खरीदनी हो खरीद लेना, नहीं खरीदनी ना खरीदो, ठीक है। हाँ अपनी प्रैक्टिस जरूर कर लेना। लेकिन If the sum of first six term is 12 and the sum of first 10 term is 60, then find the sum of its n terms. If the sum of first 10 term of AP दे रखी है हमको यहाँ पे, sum of first 15 term दे रखी है, तो n term के लिए कैलकुलेट करना है यहाँ पे। ये सेम ही है जैसे ये था ना, इसी टाइप से के क्वेश्चन है सारे के सारे, सेम लॉजिक पे सोल्व होंगे आपके ये। फर्स्ट जो है टर्म दे रखी है एपी की 5, लास्ट टर्म भी दे रखी है, सम दे रखा है और number number of terms and common difference यहाँ पे हमको फाइंड करने हैं। ये थोड़ा अलग टाइप का है। How many terms of AP 9 17 25 dot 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 में भरना है, should be taken so that their sum is 635। कौन से नंबर तक की टर्म तक हम लेके जाएंगे इसको ताकि उनका जो सम है वो इतना हो जाए। सेम ऐसे ही है, यहाँ पे एक टर्म दे रखी है, यहाँ पे will be three one thirty two more than its fifty fourth term, तो उस कंडीशन में बतानी है कौन सी टर्म होगी वो।
ट्वेंटी टर्म कैलकुलेट करनी है इसकी, ऐसे लास्ट में जो है यहाँ पे ये ट्वेंटी टर्म क्या रहेगी इसमें। थर्टी फर्स्ट टर्म निकालनी है जिसकी इलेवंथ टर्म थर्टी एट है और सिक्सटीन टर्म सेवेंटी थ्री है। फॉर्मूले लगाने हैं सिंपल और ज़्यादा दिमाग वाले क्वेश्चन नहीं है, फॉर्मूला लगाओ इजीली सोल्व हो जाते हैं क्वेश्चन आपके मैथ में। कोई ऐसा चैप्टर नहीं है जहाँ पे आपको ज़्यादा दिमाग लगाना पड़े, एक चैप्टर को छोड़कर बाकी सारे चैप्टर ईजी ही है, ठीक है। अब वो आपके ऊपर, आपको हार्ड लग रहे हो तो भाई क्या ही कर सकते हैं, फॉर्मूले याद रख के जरूर जाने हैं आपको। The sum of first n natural number is fill in the blank क्या रहेगा। Sum of first fifty natural number क्या रहेगा, यहाँ पे एन है ना, एन की बजाय वो यहाँ पे तो फॉर्मूला ही लिखना है, सीधी बात है। यहाँ पे फिफ्टी को एन की जगह पुट करके सोल्व कर देना है बस, और यहाँ पे सोल्व नहीं करना, सीधा आंसर लिखना है, ठीक है। Write the next four term of AP जो है दे रखा है, नेक्स्ट फोर टर्म आपको लिखनी है यहाँ पे कि क्या रहेंगी। उसके बाद में जो है find the sum of first ten term AP की फर्स्ट टेन टर्म का लिखना है यहाँ पे कि क्या रहेगा। इलेवेंथ टर्म बतानी है एपी की इस स्टेटमेंट के हिसाब से। कॉमन डिफरेंस एपी का दे रखा है यहाँ पे ये, तो ये बताना है क्या रहेगा। फाइंड कॉमन डिफरेंस, स्टेटमेंट में कॉमन डिफरेंस दिख ही रहा है, वैसे तो दिखते ही पता लग जाता है, ये हार्ड क्वेश्चंस नहीं है, ठीक है। How many three digit number are divisible by seven, how many two digit number are divisible by three, sum of first forty positive integer divisible by six, how many multiples of four lies between ten and twenty two fifty, how many term of sequence हमको दे रखी है should be taken so that their sum is one seventy six. यहाँ पे सिर्फ पूरा चैप्टर जो है एक से दो जो है फॉर्मूले पे है और इसमें से छोटे क्वेश्चन भी आते हैं। ये चैप्टर थोड़ा ज़्यादा मार्क्स का आता है आपका, इसलिए मैंने क्वेश्चंस भी ज़्यादा दिए हुए हैं ताकि आप अच्छे से प्रैक्टिस करो, एग्जाम में अच्छा स्कोर करके आओ फिर, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर देखते हैं, chapter six, triangles. Two polygons of the same number of side are similar if their corresponding angles are, तो कोरस्पॉन्डिंग एंगल कैसे होंगे, इक्वल या प्रोपोर्शनल, वो बताना है। If area of two similar triangles are equal then prove that they are congruent, prove करना है कि वो कॉन्ग्रुएंट है। ऑल स्क्वायर्स आर सिमिलर होते हैं कि कॉन्ग्रुएंट होते हैं। All triangle fill in the blank triangles are similar, कौन से वाले ट्रायंगल सिमिलर होते हैं, आइसोसेलेस या इक्विलेटरल। साइड ऑफ ये देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये फिल इन द ब्लैंक पे भी मोस्ट इंपॉर्टेंट इसीलिए लिख रखा है क्योंकि भाई ये भी इतनी बार आ चुका है ना, ये एक एक क्वेश्चन भी सिंगल ऐसी स्टेटमेंट वाले भी कि हाँ उनको ही पूछते रहते हैं, बार बार पूछते रहते हैं और आप फिर से गलती करके आ जाते हो क्योंकि नेक्स्ट क्लास में चले जाते हो, पिछले वाले बच्चों को पता नहीं होता, फिर से वो गलती कर देते हैं, ये रिपीट चलता रहता है ये प्रोसेस। तो अच्छे से करके जाना क्वेश्चंस को, ठीक है। Side of triangles are given below, जो है ट्रायंगल्स की साइड दे रखी है, determine which of them is a right triangle, इनमें से राइट ट्रायंगल कौन सा है, ये वाला है कि ये वाला है, डिटरमाइन करके सोल्व करके बताना है आपको। एक गर्ल है जिसकी हाइट 90 सेंटीमीटर है, walking away from the base of the lamp post at a speed of 1.2 metre per second. If the lamp is three point six metre above the ground, find the length of her shadow after four second. चार सेकंड बाद शैडो बतानी है। और ये वाला logic most most important question है। फिगर दे रखी है, डी बी सी के पैरेलल है।
आपको जो है ई सी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, यानी कि ये वाली जो लाइन है दिख रही है, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन के पैरेलल है, ठीक है, ये चीज़ समझ गए। उसके बाद में आपको क्या बताना है, value of E C, E C यानी कि ये वाली की, क्योंकि देखो इसकी दे रखी है, इसकी दे रखी है, इसकी दे रखी है, ये वाली निकालनी है आपको। बहुत ईजी है, इस टाइप पे एमसीक्यू भी देते हैं, सिंपल क्वेश्चन भी दे देते हैं, एक से दो नंबर का, ज़्यादा बड़ा जो नहीं होता। सिंपली तो आप ऐसे ही देख के निकाल लोगे भाई, दो का चार एक का दो, है ना, तो इसी टाइप से आता है ये। लेकिन हाँ पढ़ के जरूर जाना, कंसेप्ट के साथ करके जाना, ठीक है, फॉर्मूला वगैरह लगा के दिखाना पड़ सकता है इसको। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे। चैप्टर सेवन है coordinate geometry. Find the distance between point हमको दे रखे हैं, इनके बीच का डिस्टेंस कैलकुलेट करना है। Find the ratio in which the line joining three four four seven जो है पॉइंट दे रखे हैं is divided by y axis. Also find the coordinate of the point of intersection. Intersection जहाँ पे हो रहा है वहाँ के पॉइंट भी कैलकुलेट करने हैं आपको, कोऑर्डिनेट बताने हैं। डिस्टेंस बताना है इन दो पॉइंट के बीच का। पॉइंट आपको कुछ भी रैंडम दिए जा सकते हैं, ये मत सोचना फिक्स रहेंगे, ठीक है। If three four is mid point of the line segment whose one end is point दे रखे हैं, then find the coordinate of other end point. दूसरे एंड पॉइंट का कोऑर्डिनेट कैलकुलेट करना है। मिड पॉइंट फाइंड करना है लाइन सेगमेंट का, जिसके पॉइंट एंड हमको यहाँ पे दे रखे हैं। मिड पॉइंट लाइन ज्वाइनिंग का, देखो यहाँ पे लाइन सेगमेंट है, यहाँ पे लाइन ज्वाइनिंग है। इन स्टेटमेंट पे इतनी छोटी छोटी बातों पे आपके आंसर्स बदल सकते हैं, इन चीज़ों का ध्यान रखा करो, ठीक है। स्टेटमेंट को आराम से समझना, टाइम बहुत होता है मैथ के पेपर में। और इसमें ये इकलौता सब्जेक्ट है जहाँ पर आप हंड्रेड में से हंड्रेड ला सकते हो रियलिटी में, ठीक है। बाकी सब्जेक्टों में कहने की बातें होते नहीं आते भाई, टीचर नंबर काटते हैं, इसमें नहीं काट सकते अगर आपके स्टेटमेंट आपका प्रोसीजर सही है तो, ठीक है। If origin uh, is at one end of the line segment whose midpoint is one zero, find the coordinate of other end. Other end का जो है पॉइंट कोऑर्डिनेट आपको निकालना है। कोऑर्डिनेट बताने हैं पॉइंट ए और जहाँ ए का, जहाँ पर ए बी जो है डायमीटर है एक सर्कल का और उसका सेंटर के हमको पॉइंट दे रखे हैं, कोऑर्डिनेट बी के कोऑर्डिनेट दे रखे हैं, ए के हमको निकालने हैं, ठीक है। यहाँ पे जो हमको पॉइंट दे रखे हैं ए बी सी डी में, और जहाँ पर यहाँ पे एक चीज़ दिख रही है पी लिखा हुआ है, are the vertices of a parallelogram then taken in order, find the value of P. P की वैल्यू कैलकुलेट करनी है इस पूरी स्टेटमेंट के हिसाब से। Find the ratio in which y axis divides the line segment joining the point, point हमको दे रखे हैं, also find the point of intersection, intersection का पॉइंट भी कैलकुलेट करना है। Find the ratio in which the line segment joining the point, point हमको दे रखे हैं डिवाइडेड बाय जो है पॉइंट दे रखा है माइनस वन सिक्स, तो इनकी जो है हमको रेशो निकालनी है। Find the coordination coordinates of the point of trisection, intersection नहीं है यहाँ पे, ट्राई सेक्शन है, ठीक है, of the line segment joining the point, point हमको दे रखे हैं तो कोऑर्डिनेट निकालने हैं ट्राई सेक्शन के कहाँ पे हो रहे हैं।
In what ratio does the point, point हमको दे रखे हैं, divide the line segment joining point हमको यहाँ पे ये दे रखे हैं, तो कहाँ पर जो है क्या रेशो रहेगी वो बतानी है पॉइंट के हिसाब से। Find the coordinate of the point which divide the line segment joining the point, point हमको दे रखे हैं, रेशो भी हमको दे रखे हैं इंटरनली, तो कोऑर्डिनेट निकालने हैं पॉइंट के। नेक्स्ट चैप्टर देखो, chapter number eight, introduction to trigonometry. अब ये वाला जो चैप्टर है इसमें तो भाई सीधी बात है, कुछ भी पूछ लेते हैं मुंह उठा के, चैप्टर में से कुछ भी पढ़ के चले जाओ। अच्छा देखो इतनी चीज़ ध्यान रखना, तुम्हारे पास कोई सा भी मैथ हो, बेसिक हो स्टैंडर्ड हो, ठीक है, आपको जो है ये क्वेश्चंस करके जाने हैं सबको, ठीक है। और इस वाले चैप्टर में से कहीं से भी पूछ लेते हैं, एनसीईआरटी से बाहर ना स्टैंडर्ड वालों का पेपर आएगा ना ही बेसिक वालों का आएगा। और अगर आप ये उम्मीद लगा के बैठे हो कि भाई बेसिक वाला आसान आएगा स्टैंडर्ड वाला डिफिकल्ट आएगा, तो ऐसा भी कुछ नहीं है, सेम सा आएगा, थोड़ा बहुत ही फर्क है, दो चार नंबर का, बाकी सारा पेपर लगभग सेम डिफिकल्टी लेवल पे रहेगा। क्वेश्चन अलग अलग आए वो अलग बात है, बट इस तरीके से रहेगा, ठीक है। यहाँ पे देख लो एक स्टेटमेंट ये दे रखी है, इनको जो है सोल्व कर लेना, मैं स्टेटमेंट पढ़ने में टाइम खोटी नहीं करना चाहूँगा, वीडियो को पॉज करके देख लो, वेबसाइट पे लिखी हुई है, क्योंकि इनको पढ़ूंगा सोल्व तो होनी नहीं है यहाँ पे, ठीक है। सोल्व की आंसर की हमने बना रखी है ऑलरेडी, pdf में हम प्रोवाइड करा रहे हैं, क्योंकि ताकि आप जो है जिनको नहीं पता भाई मैथ में कहाँ से पढ़ना है क्या क्या पढ़ना है, तो उस pdf को पढ़ के आप अच्छे स्कोर कर सकते हो अगर अच्छे से पढ़ते हो तो। बाकी आपकी मर्जी है, खरीदने के लिए हम कभी नहीं बोलेंगे कि भैया खरीदो, ज़बरदस्ती खरीदो, ये लो वो लो, यहाँ पे तुमको पक्का पक्का मिलेंगे, ऐसा कुछ हम नहीं बोलते, दावा नहीं करते। बट क्वेश्चंस आपने देखे हैं एग्जाम में पहले वाले में भी, बाकी आप आपकी मर्जी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखो ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपका, ये वाला जो है ना इस वाले चैप्टर में जिन पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो सेम स्टेटमेंट के साथ एग्जाम में मिल सकते हैं, ठीक है ना। एक ये स्टेटमेंट हमारी प्रूव करना है, ये वाली स्टेटमेंट, ये वाली स्टेटमेंट इसमें जो है आइडेंटिटी यूज करनी है। देखो आइडेंटिटी यूज नहीं करोगे ना, क्योंकि ऐसे तो सोल्व करते जाओगे, उलझ जाओगे एक टाइम पे जाके, तो इन्होंने उसके लिए हेल्प दी है कि ये आइडेंटिटी यूज कर लेना तब इसको सोल्व कर पाओगे, नहीं तो नहीं कर पाओगे। ये वाला जो है स्टेटमेंट सोल्व करनी है, ये वाली स्टेटमेंट है, इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं ताकि आप प्रैक्टिस कर पाओ जिन जिन्होंने मैथ को पढ़ लिया है, या फिर एनसीईआरटी के सारे एक्सरसाइज कर लो, वो भी सफिशियंट रहेंगे आपके। अब क्योंकि इसमें फिक्स नहीं है भाई, ये सीधी बात है, इसमें से कुछ कुछ क्वेश्चन तो आते हैं रिपीट होते हैं, बट ज़्यादातर ऐसे हर बार नया सा देते हैं, बट हमने जो है ज़्यादा कवरेज करी है ताकि आप जो है प्रैक्टिस कर पाओ इन क्वेश्चन की। ये वाला क्वेश्चन अच्छे से करके जाना, साइन 45 और कोस 45 डिग्री वाला। उसके बाद में यहाँ पे साइन ए की वैल्यू है, कोस की ए की वैल्यू निकालनी है। ये वाला स्टेटमेंट, ये वाला भी बहुत बार आ चुका है एग्जाम में। ए प्लस बी जो है यहाँ पे टेंजेंट ए प्लस बी जो देर का रूट तीन है, tangent A minus B one upon root तीन है। एंगल का पता ही है तुम्हें, टेबल पता होनी चाहिए। इस चैप्टर को सोल्व करने के लिए सबसे जरूरी है एक टेबल बनवाई होगी टीचर्स ने आपको स्कूल के अंदर कि कोस 45 30 0 कितनी वैल्यू क्या होती है।
वो टेबल याद होनी चाहिए। अगर वो याद नहीं है इस चैप्टर में तुम कुछ नहीं कर सकते, सीधी बात है। वो टेबल पहले रट लो, बिल्कुल अच्छे से रट लो। शुरू के तीन तो जरूर रट के जाना, साइन, कोस और टेंजेंट, ठीक है। उसके नीचे के तुम्हारी मर्जी है, बट वो शुरू वाले तीनों की वैल्यूज पता होनी चाहिए जीरो से नब्बे तक में, ठीक है। यहाँ पे एक स्टेटमेंट दे रखी है हमको, ए और बी, बी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। यहाँ पे भी सेम सा ही है ऑलमोस्ट, यहाँ पे बस टेंजेंट की बजाय साइन दे दिया है। वैल्यू बतानी है इसकी, one plus tangent square theta की क्या वैल्यू रहेगी। इसको सोल्व करना है, इसको भी सोल्व करना है, इसको भी सोल्व करना है, या कैलो प्रूव करना है। यहाँ पे एक ट्राइंगल दे रखा है, right angle at P, O P दे रखा है, वैल्यू ओ क्या माइनस पी क्या दे रखा है one centimetre. Determine the value of sine Q and cos Q की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। यहाँ पे भी वही सेम स्टेटमेंट से क्वेश्चन है। देखो ज़्यादातर तो मैं जो इंपॉर्टेंट है जिनके चांस ज़्यादा लगते हैं उनको मार्क कर देता हूँ, ठीक है। अब रैंडमली क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं इस चैप्टर से एग्जाम में, इसलिए मैंने पहले ही बता दिया है आपको, ठीक है। कहीं फिर बोलोगे सर इस चैप्टर में तो अजीब अजीब से क्वेश्चन आ रहे थे। अगर सारे प्रैक्टिस करोगे तो कोई डरने की बात नहीं है इस चैप्टर के, लेकिन अगर कुछ करके कुछ पढ़ के जाओगे, कुछ छोड़ दोगे, खास तौर पे मैथ में एक चीज़ ध्यान रखना, एग्जाम्पल्स को अवॉइड मत करना। एग्जाम्पल्स जो दे रखे हैं उनमें से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं मैथ के पेपर में, तो उनको अच्छे से करना पहले, ठीक है। अगर किसी भी चैप्टर के कर रहे हो तो आप अगर अच्छे नंबर के लिए पढ़ाई कर रहे हो तो एग्जाम्पल को अवॉइड बिल्कुल मत करना। यहाँ पे ये वाला जो है इसमें हमको ट्रू या फॉल्स बताना है कि cos theta three by two for some angle theta, theta किसी एंगल पर ये वैल्यू मिलती भी है या नहीं मिलती है वो बतानी है। सेम ऐसे ही यहाँ पे भी है थीटा के लिए वैल्यूज, और यहाँ पे भी जो है माइनस वन वन के बीच में लाई करता है वो बताना है। और ये एक के नंबर के ट्रू फॉल्स टाइप के क्वेश्चन है ये सारे के सारे, यहाँ पे इनको पढ़ लेना। ये जो है सेम स्टेटमेंट पे कोई बड़ा है कोई छोटा है, यहाँ पे जो है इसको सोल्व करना है, बस वैल्यू निकालनी है। इवैल्यूएट का मतलब है सीधा सोल्व कर दो, वैल्यू पुट कर करके जो भी जुगाड़बाजी करो, आंसर निकल जाना चाहिए एक डायरेक्ट डिजिट में आपका। यहाँ पे जो है थीटा की वैल्यू साइन थीटा की निकालनी है, सीकेंट थीटा दे रखा है। इसमें देखो आपको लग रहे होंगे कि भाई पैंतीस क्वेश्चन आ गए, क्योंकि ये मैंने बता दिया है रिपीट कम होते हैं इस चैप्टर से, बट हार्ड चैप्टर है थोड़ा सा, ये मैं मानता हूँ, बाकी चैप्टर्स के बजाय हार्ड चैप्टर है ये आपका, ठीक है। तो यहाँ पे थर्टी नाइन क्वेश्चन मैंने दिखा दिया आपको, इनको प्रैक्टिस कर लेना, वेबसाइट से देख सकते हो क्वेश्चंस को, या वीडियो में भी दिखा ही रहा हूँ मैं स्लो मोशन में ताकि तुम देख पाओ। नेक्स्ट चैप्टर देखो, एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, ऊपर वाले लॉजिक से मिलता जुलता सा यहाँ पे भी यूज होगा थोड़ा थोड़ा सा। The shadow of a tower, एक टावर है जो स्टैंड कर रहा है एक लेवल पर, found to be forty metre longer than the altitude of the some charge, some changes from sixty degree to thirty degree. Height of tower, tower की हाइट कैलकुलेट करनी है। सेम ऐसे ही कंसेप्ट पे, जरूरी नहीं है यहाँ पे टावर लगाए, यहाँ पे बिल्डिंग लगा सकते हैं, सेम स्टेटमेंट है, एंगल से वहाँ पे वो भी, वहाँ पे भी एंगल देंगे, यहाँ पे भी देंगे, वही सेम चीज़ें देंगे कि हाइट इतनी है, इतना वो बन रहा है, एलिवेशन ये बन रहा है, और सेम लॉजिक पे सोल्व होंगे आपके। यहाँ पे भी ऑलमोस्ट सिमिलर सा ही हमारा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, रंग भरना रहेगा इसमें।
कि यहाँ पे देखो from the top of seven metre building angle of elevation, हर बार ये आपको ये देंगे angle of elevation, top of the tower जो है सिक्सटी डिग्री है, डिप्रेशन एंगल दे रखा है, हाइट निकालनी है टावर की, कभी हाइट दे देंगे आपको डिप्रेशन पूछ लेंगे, कभी जो है एलिवेशन पूछ लेंगे, तो ऐसे उल्टा सीधा करते रहेंगे बस ये, लेकिन पूछेंगे इनमें से ही आपको ज़्यादातर इस चैप्टर से तो, ठीक है। एंगल ऑफ एलिवेशन बताना है यहाँ पे of tower from given point, अच्छा दे रखा है तो twenty metre away from the foot of tower is thirty degree. Height of tower, tower की हाइट कैलकुलेट करनी है, यहाँ पे भी हाइट, ज़्यादातर टाइम तो हाइट ही दी जाएगी आपको। आपको इसमें जो है इस चैप्टर में जो है ना इनमें डायग्राम भी बनाने हैं और वो पेंसिल से बना के आने हैं। डायग्राम नहीं बनाओगे सीधा सोल्व कर दोगे तो एक नंबर कम मिलेगा आपको। जैसे ज़्यादातर इस चैप्टर से चार पाँच लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं बेसिकली, पाँच पाँच नंबर वाले, और कभी कभी तीन तीन नंबर वाले में भी दे देते हैं इनको, लेकिन इनमें अगर डायग्राम नहीं बनाए तो एक नंबर टीचर काट देगा आपका, सीधी बात है, ध्यान रखना डायग्राम बनाने हैं, अगर बना पा रहे हो जरूरी है वो बनाना तो बनाना है, ठीक है ना। एक टावर है जो कि खड़ा हुआ है, इसमें भी आपको सेम स्टेटमेंट दे रखी है, बस हाइट ऑफ टावर। ये अलग अलग टाइप के क्वेश्चन मैंने इसलिए दिए हैं ताकि तुमको बस स्टेटमेंट पढ़नी आ जाए, समझनी आ जाए। क्वेश्चन सेम से ही है सारे, सब में सेम कंसेप्ट लग रहा है, सेम टू सेम चलना है बस आपको, प्रोसेस सेम है, बट पढ़ने का नजरिया आपको आना चाहिए क्वेश्चन को। समझोगे नहीं क्वेश्चन को तब तक नहीं गड़बड़ होनी है फिर तो आपसे, है ना, तो समझ के करना है टाइम टू उनको। पोल ऑफ हाइट हमको दे रखे हैं यहाँ पे 18 metre and 24 metre long is 24 metre long and has a stake attached to the other end. How far from the base of the pole should the stake be driven so that wire will be taut. तो इसका जो है कितनी दूर ले जाना पड़ेगा ताकि वो uh, जो डोरी वगैरह है वो खींच जाए, तो उसके रिगार्डिंग हमें सोल्व करना है। हिंदी में पढ़ लेना इस चैप्टर के क्वेश्चंस अगर आपको समझ नहीं आए इंग्लिश में, हिंदी में पढ़ लेना, बट क्वेश्चन को कैसे भी पढ़ के समझ के उसके बाद सोल्व करने स्टार्ट करने हैं, ठीक है। एक लैडर है यहाँ पे दीवार के अगेंस्ट में खड़ी कर रखी है, डिस्टेंस है 2.5 metre from the wall, top पे जाती है विंडो की 6 मीटर अबव द ग्राउंड, तो लैडर की हाइट निकालनी है कितनी है। वर्टिकल पोल जो है, एक वर्टिकल पोल है जिसके हाइट जो है ये है, शैडो दे रखी है हमको, और ग्राउंड पर same time tower cast a shadow, tower की भी जो है शैडो दिखाती है, दिखाई गई है अट्ठाईस मीटर लंबी है, तो टावर की हाइट क्या है वो हमें कैलकुलेट करनी है। एक पर्सन है जो जा रहा है दस metre due east and then thirty metre due north, find the distance from the starting point, starting point से आपको डिस्टेंस कैलकुलेट करना है। उसके बाद में यहाँ पे जो है एक लैडर है seventeen metre long reaches a window fifteen metre above the ground, तो डिस्टेंस बताना है foot of the ladder from the building, कितना जो है गैप है। मतलब सेम से ही लॉजिक है, ज़्यादातर इनमें अजीब से लॉजिक नहीं मिलेंगे, इजी चैप्टर है। अगर फॉर्मूले पता है, फॉर्मूले नहीं पता तो उलझे पड़े रहोगे इनमें, क्वेश्चन में कुछ पल्ले नहीं पड़ेगा। फॉर्मूले पहले याद करने हैं हर एक चैप्टर के आपको, ठीक है। लिख लिख के याद कर लेना, कहीं तुम गलत लिखा हो फिर वहाँ पे फॉर्मूला, क्योंकि एक चीज़ नहीं पता हो तो बता दूँ तुमको, कुछ भी नहीं हुआ तुमसे, ठीक है ना। अगर पाँच नंबर का क्वेश्चन है या तीन नंबर का है, कुछ नहीं हुआ, तुमने फार्मूला रखा लिखा, उसकी रकम उसमें वैल्यूज उसमें रख दी, तो उसके भी भाई नंबर मिलेंगे। पहले नहीं मिलते थे, पहले काट देता था टीचर की पूरा नहीं करा काट दो इसको, अब की बार मिलेंगे।
तो अब की बार फ़ायदा रहेगा आपको, मैथ में इजी है थोड़ा पास होना। लेकिन अगर तुम स्टेटमेंट में फार्मूला भी लिख के नहीं आए, फार्मूला गलत हो गया, कई बार क्या होता था बच्चे प्रोसेस पूरा कर देते, लास्ट में लिखते टाइम पे मिसटाइप हो जाता था आंसर में, तो उसका नंबर कट जाता था। अब की बार वो चीज़ें नहीं होंगी, अब की बार चेकिंग अच्छे से होगी, तो चांसेज है तुम्हारे मैथ में जो एवरेज नंबर आते थे उससे थोड़े ज़्यादा मिले देखने को। तो पढ़ के जाना, फॉर्मूला समझ आए तो फॉर्मूला फॉर्मूला टेप आना, जो भी समझ आए लिख के जरूर आ जाना पेपर में, ठीक है। कहीं तुम ये सोचो कि कुछ भी नहीं है तो मतलब आपको नहीं पता भाई क्या करना है, फार्मूला लिख दो वहाँ पे उस क्वेश्चन के रिगार्डिंग जो फार्मूला तुम्हें पता है, कुछ नहीं पल्ले पड़ रहा उस सिनेरियो में, तो एटलीस्ट तुम्हें एक नंबर तो मिल ही जाएगा। और वैल्यूज भी अगर समझ आ रहा वैल्यू पुट कर सकते हो तो वैल्यू पुट करके सोल्व कर लो जितना हो तुमसे। यहाँ पे भी सेम है, bridge of bridge across the river, angle of depression of the bank on opposite side of river are 30 degree and 45 degree respectively. If the bridge जो है हाइट देखिए 3 मीटर फ्रॉम बैंक, बैंक होते किनारे, find the width of the river, river की विड्थ बतानी कितनी चौड़ी नदी है वो। और कभी कभी तो मैथ में भी डायग्राम भी छाप के देने लगे, पहले नहीं देते थे, थोड़ा ये थोड़ा एडवांटेज मिल सकता है। एक इलेक्ट्रीशियन है जिसको रिपेयर करना है एक फॉल्ट, पोल की आइटम को 5 मीटर दे रखी है और वो जो है उसको पहुंचने की जरूरत है 1.3 metre below the top of the pole to undertake the repair work. Repair work के लिए उसको बस थोड़ा ही ऊपर जाना है, मतलब इतनी ऊपर नहीं जाना, पोल तो ज़्यादा ऊंचे पे है। What should be the length of ladder, ladder की हाइट बतानी है, एंगल जो है 60 डिग्री पे लगानी है उसको सीढ़ी, तो उस हिसाब से बता दो, ठीक है। रूट थ्री वैल्यू यूज होगी कहीं पे तो वहाँ पे 1.73 यूज कर सकते हो आप रूट थ्री की जगह, ठीक है। एक ट्री है जो कि टूट जाता है, ये बहुत पॉपुलर है और बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। एक पेड़ है जो टूट जाता है आंधी में और वो बीच में से ऐसे, मतलब एक पेड़ खड़ा हुआ था, अब वो टूट के ऐसे गिर गया, ठीक है। और उसके बाद में ये कहते हैं कि एंगल जो है making an angle 30 degree with it touches the ground, making the angle. अब यहाँ पे से ऐसे हम बनाएंगे और 30 डिग्री का एंगल ये बना रहा है ग्राउंड से लगते हुए। The distance between the foot of the tree और to the point where the top touch is the ground is 8 metre. ये वाला दे रहा है हमको 8 मीटर हाइट ऑफ ट्री निकालने, ट्री कितना लंबा था वो हमें बताना है यहाँ पे, ठीक है। ये डायग्राम मैंने इसलिए छाप दिया ताकि तुम्हें पता रहे कि हाँ ये वाला काम का क्वेश्चन है, थोड़ा अच्छे से पढ़ के जाना मोस्ट वाले को। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पे भी ऑलमोस्ट सिमिलर लॉजिक है, फ्लैग है, angle of elevation of the top of a building, 10 metre building, building की हाइट दे रखी है, एंगल दे रखा है, flag is hoisted at the top of building and angle of elevation of the top of flag staff from point P is 45 degree. Find the length of flag staff and distance of building from P. दो चीजें हमको निकालनी है, लॉन्ग क्वेश्चन है आपका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लड़की है, supports a balloon moving with the wind in horizontal line, height दे रखी है यहाँ पे हमको from the ground, the angle of elevation of balloon from the eyes of the girl at any instant is 60 degree. ये जो है ना न्यूमेरिकल सेम टू सेम मिल जाएंगे ज़्यादातर आपको मैथ के एनसीईआरटी बुक में ही मिल जाएंगे मोस्ट ऑफ क्वेश्चंस आपको। एक आध क्वेश्चन होगा जो बाहर से देते हैं एग्जाम में, नहीं तो ज़्यादातर मैथ के एनसीईआरटी से मिल जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन हमारे पास में सर्कल वाला चैप्टर है। सर्कल वाले में ज़्यादातर छोटे क्वेश्चन पूछते हैं, बड़े कम आते हैं।
Length of tangent drawn from external point to a circle R, उनको क्या कहेंगे? A circle can have fill in the blank parallel tangent at most, all circles are similar या congruent, a tangent to a circle intersect it in fill in the blank point, कितने पॉइंट से काटती है? Line intersecting a circle in two point is called, उसको हम क्या कहते हैं? A tangent to a circle intersect in fill in the blank point, common point of a tangent to a circle and circle is called, उसको हम क्या कहेंगे? उसके अलावा इसमें से कुछ बड़े क्वेश्चन भी आ जाते हैं कभी कभी, ज़्यादा बड़े नहीं आते, ठीक ठीक ही आती हैं। Find the point Q, the length of tangent to a circle is 24 centimetre and distance of Q from centre is 25 centimetre. Radius निकालनी है सर्कल की। Find the length of tangent drawn from a point whose distance हमको दे रखे हैं यहाँ पे, और रेडियस निकालनी है सर्कल की। ये सॉरी ये तो दे रखे हमको, अच्छा लेंथ निकालनी है टेंजेंट की। पी क्यू जो है कॉर्ड है, लेंथ दे रखी है उसकी 8 सेंटीमीटर, सर्कल का रेडियस दे रखा है, tangent at P and Q intersecting at a point T, T point पे इंटरसेक्ट करती है। इसमें जो है ना, जिनमें आपको बताए ऐसे ऐसे है इसकी लेंथ विड्थ, उनमें डायग्राम बनाने कंपलसरी होते हैं, बनाने जरूरी है, एक नंबर होता है डायग्राम का ये आपका। T P if O is the centre of a circle, prove that the tangent drawn at end of a diameter of a circle are parallel, prove that the length of tangent drawn from an external point to a circle are equal. Most most important question है आपका, चांसेस है अब की बार भी देखने को मिल जाए। अभी तक जितने पेपर हुए हैं लगभग पेपरों में हमें ये क्वेश्चन देखने को मिला है, तो अच्छे से करके जाना ये बारहवें वाले को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो टेंजेंट है टीपी और T Q, drawn to a circle from centre O from an external point T, prove करना है कि पी टी क्यू जो है दो ओ पी क्यू के बराबर है। Prove that in two concentric circle the chord of a larger circle which touches the smaller circle is bisected at the point of contact. दो कॉन्सेंट्रिक सर्कल दे रखे हैं, रेडियस दे रखी है दोनों की, लेंथ निकालनी, length of the chord of the circle which touches the smaller circle, तो हमको लेंथ फाइंड करनी है, लेंथ ऑफ कॉर्ड फाइंड करनी है इसमें। Prove that the tangent drawn at the end of chord of a circle makes equal angle with the chord, ये प्रूव करके दिखाना है। इलेवन चैप्टर में आ जाओ, एरिया रिलेटेड टू सर्कल। इस चैप्टर में ये question, find the area of a sector of a circle, जिसका रेडियस दे रखा है सात centimetre, angle of centre at the centre दे रखा है thirty degree. Most most important question है, इस लॉजिक पे क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा और हो सकता है सेम स्टेटमेंट के साथ मिल जाए। ठीक है, इसको अच्छे से करके जाना है इस चैप्टर के। हर एक चैप्टर में मिलेंगे आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कुछ पे लिखा हुआ है मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिन पे मोस्ट मोस्ट लिखा हुआ है समझ लो बहुत काम के हैं और चांसेस उनमें से क्वेश्चन मिलेंगे। ठीक है, हर एक चैप्टर में मिलेंगे वो लगभग, और जिन पे लिखा हुआ है चांसेस है वो सारे लगभग सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट वालों में से ज़्यादा क्वेश्चन मिलेंगे। ठीक है, उसके अलावा पहले अगर टाइम नहीं है पहले उनको प्रैक्टिस करना, उसके बाद में बाकी क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर सकते हो।
एक कॉर्ड है सर्कल की जिसका रेडियस हमको दे रखा है, सबटेंड एंड एंगल, एंगल भी दे रखा है 60 डिग्री का। एरिया ऑफ कोरस्पॉन्डिंग सेक्टर का एरिया निकालना है हमको। The circumference of semi circular piece of a design is 72 centimetre, इसका भी एरिया कैलकुलेट करना है। सर्कल ऑफ रेडियस 21 सेंटीमीटर दे रखी है। An arc subtend an angle 60 degree at the centre, find the length of arc, arc की लेंथ निकालनी है। सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल दे रखी है, रेडियस निकालनी है सर्कल की। नेक्स्ट चैप्टर देखो, surface area and volumes. Find a solid cylinder जिसकी हाइट हमको दे रखी है। यहाँ पे ज़्यादातर सिलेंडर, क्यूब वगैरह या फिर कोन जो है उनके बारे में बात होती है, उनके फॉर्मूले ज़्यादा याद रहने चाहिए तुमको बाकियों की बजाय। एंड डायमीटर हमको दे रखा है, conical cavity of the same height and same diameter is hollowed out, find the total surface area of the remaining solid of the nearest centimetre square. Centimetre square में आपको कैलकुलेट करना है उसको। टू, दो क्यूब दे रखे हैं जिनकी वॉल्यूम हमको दे रखी है 64 centimetre cube are joined end to end, दो क्यूबों को, क्यूब को आपस में चिपका दिया है। Find the surface area of resulting cuboid. अब क्यूब को जोड़ के क्यूबॉइड बनाया गया है तो उसका जो है अब सरफेस एरिया कैलकुलेट करना आपको, ठीक है। यहाँ पे वॉल्यूम दे रखी है, ध्यान रखना पहले साइड निकालो, उसकी साइड निकालोगे तब जाके आगे फिर प्रोसेस होगा। आपको पहले दिमाग में छाप लेना कि मुझे करना क्या है, मुझे मिलेगा कैसे वो चीज़, ठीक है। जैसे वॉल्यूम दे रखी है, आपको पता है वॉल्यूम का फॉर्मूला, वॉल्यूम के सामने उसको पुट करो, सोल्व करो, निकल जाएगा, कुछ वैल्यू आएगी, उस वैल्यू में आपको पता लग गया भाई कि हाँ ये क्यूब की एक साइड आ गई। अब साइड निकलने के बाद में फिर रिजल्टिंग, क्योंकि दो को जोड़ा हुआ है, है ना, तो उनको डबल कर दो और उसके बाद में फिर ये, अ, सरफेस एरिया वाला फॉर्मूला लगा दो क्यूबॉइड का और सोल्व हो जाएगा। इसमें बस ज़्यादा क्या होता है, आपको सोचना है इस चैप्टर में, प-, पहले दिमाग में सोच लेना कि मैं इसका एरिया निकाल कैसे सकता हूँ। अगर वो सोच लिया तो आपका आंसर हो गया, बस फिर तो फॉर्मूले याद होने चाहिए बस तुमके। आसान चैप्टर है अगर फॉर्मूले पता है इस चैप्टर में और तुम्हें ये पता है कि, अ, आंसर जो है निकालना कैसे है, ठीक है। मतलब वैसे निकालने वाला नहीं कि लॉजिक, आपको मेन पता होना चाहिए कि, अ, आंसर के लिए हमें क्या-क्या प्रोसेस करने पड़ेंगे, ठीक है, कैसे हम जो है उसका जुगाड़बाजी करके उस, उसको निकाल सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। फॉर्मूले पता ही होंगे आपको तो इजी सोल्व हो जाएंगे वो। आ वेसल is in form, एक वेसल दे रखा है जो कि hollow hemisphere mounted by a hollow cylinder, diameter दे रखा है उसका और टोटल हाइट दे रखी है वेसल की, इनर सरफेस एरिया निकालना आपको। एक टॉय है कोन की फॉर्म में mounted on a hemisphere of radius 3.5 centimetre, total height of toy जो हमको दे रखी है, तो total surface area of toy, toy का सरफेस एरिया हमको निकालना है कितना रहेगा। अ क्यूबिकल ब्लॉक है जिसकी साइड है 7 centimetre, surrounded by the by a hemisphere, what is the greatest diameter and the hemisphere can have, find the surface area of solid. Solid का सरफेस एरिया कैलकुलेट करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मेडिसिन कैप्सूल जो है is in shape of cylinder with two hemisphere stuck of to one of its end. ऐसा होता है ना कैप्सूल, ऐसा करके यहाँ पे ये बता रहे हैं कि ये सिलेंडर है और बाहर में ऐसे जो है इसको ऐसे बना रखा है, इसको ऐसे करके ऐसे होता है। तो वो चीज़ है ये, इसकी जो है हमको एंटायर लेंथ जो है दे रखी है कैप्सूल की 14 एम एम एंड डायमीटर दे रखा है कैप्सूल का 5 एम एम। तो इसका सरफेस एरिया कैलकुलेट करना है आपको। Find the formula finding out the curved surface area of cylinder. Formula लिखना है सीधा, कोई फालतू चीज़ें नहीं है। फॉर्मूले पूछे जाते हैं इसमें से। अब की बार जो हमने देखा बाकी क्लासों में भी पूछे गए, नाइन्थ में भी आते थे ना थोड़े बहुत। ज़्यादातर अब की बार जो नए टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं सरसन रीजन या उस टाइप के, उनमें सीधा फॉर्मूला पूछ रहे हैं भाई, तो याद करके जाना इस चैप्टर के जरूर अच्छे से सीधे फॉर्मूले, ठीक है। किसी भी टॉपिक के पूछ सकते हैं जो टॉपिक आपके मैथ में है इस वाले चैप्टर के, तो इसके चांसेस थोड़े ज़्यादा है सीधा फॉर्मूला पूछने के, ठीक है। वॉल्यूम ऑफ राइट सर्कुलर को यहाँ पे ये रह गया। An underground water tank is in form of cuboid, जिसकी एज is there की हमको वॉल्यूम निकालनी है, बस फॉर्मूले में रखो और सोल्व कर दो, बस गुना भाग तो कर ही सकते हो यार तुम। Volume of right circular cone of height 21 centimetre, radius of its base 5 centimetre is, उसको जो है सोल्व करके यहाँ पे सीधा आंसर टेप दो। वॉल्यूम निकालनी है, कोन की हाइट दे रखी है, रेडियस दे रखा है, निकाल दो। The volume of the sphere of radius 8 centimetre is, तो स्फीयर में रेडियस दे दी है आपको, सोल्व कर दो आंसर वैल्यू पुट करके। नेक्स्ट चैप्टर है आपका स्टैटिस्टिक्स। इसमें आपको जो है ज़्यादातर मीडियन मीन वगैरह वो चीज़ें निकालनी होती है। आपको जो है एक टेबल दे रखी है, ठीक है, टेबल देखो और उसके बाद में आपको मीडियन, इसमें कुछ भी, इसमें भी अलग कुछ लॉजिक नहीं है, इसमें सीधा फॉर्मूला रखो, सोल्व करो। सबसे आसान चैप्टर है ये आपका मैथ का, एक प्रोबेबिलिटी वाला और एक ये वाला, शायद प्रोबेबिलिटी पता नहीं मेरे को अभी भी है चैप्टर में नहीं, आगे देख लेंगे वो अगर होगी तो। तो अब देखो ये वाला चैप्टर बहुत आसान है, इसमें बस फॉर्मूले पता होने चाहिए, फॉर्मूले पता है, वैल्यू पुट करो, आंसर सीधा, कोई ज़्यादा दिमाग वाली बात नहीं करनी, दिमाग लगाना ही नहीं। यहाँ पे जैसे सो सरनेम दे रखे हैं, ये टेबल मिलेगी आपको, इस तरीके से मिल सकती है। यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे मीडियन जो है डाटा का दे देते हैं कभी कभी, तो एक्स वाई की वैल्यू कैलकुलेट करवा लेते हैं, उल्टा भी कर देते हैं, if the total frequency, frequency भी दे दी हमको, सारी चीज़ें देते हैं। या तो ये टेबल दे के आपको बोलेंगे भैया मीडियन निकाल दो, मीडियन दे देंगे तो उसमें कुछ पॉइंट छोड़ देंगे, पूछेंगे इसकी वैल्यू बता दो तुम क्या रहेगी। फिर यहाँ पे भी सेम है, यहाँ पे आपको बस मीन निकालना है, टेबल दे रखी है 50 वर्कर्स की। ये जो है ना इन सिमिलर क्वेश्चंस को भी दिया जा सकता है एग्जाम में, ये चीज़ ध्यान रखना। यहाँ पे देखो ये वाला जो है ये थोड़ा लॉजिकल क्वेश्चन है। यहाँ पे एक टेबल दे रखी है हमको, पढ़ी ली होगी आपने। मीन पॉकेट अलाउंस जो है अठारह रुपये है, तो मिसिंग फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करनी है जो कि है एफ, तो वो आपको कैलकुलेट करनी है। उसके बाद में जो है नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको गिवन डाटा दे रखा है इन्फॉर्मेशन का, लाइफ टाइम 75 इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट्स। तो ये जो है इसका स्टेटमेंट मिसिंग है क्या कुछ, I think कुछ मिस हो रखा है इसमें, निकालना क्या हमको, कई बार हो जाता है स्टेटमेंट कट जाती है, इग्नोर करो इस क्वेश्चन को। आगे बढ़ते हैं। मीडियन जो है देखो जो टेबल ऊपर दे रखे ना इस टाइप से, तो इस टेबल को कभी कभी एग्जाम में ऐसे करके भी दे देते हैं, वो कंफ्यूज मत हो जाना, सेम ही टेबल है और डरना नहीं है, ठीक है। आपको यहाँ पे भी क्या करना है, यहाँ पे डाटा दे रखा है, मीडियन निकालना, मीडियन ऑफ डाटा, एक्स और वाई की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। फ्रीक्वेंसी देखो वैल्यूज बदली है, लॉजिक सेम ही रहेंगे आपके, ठीक है। मीडियन निकालना है इसमें हाइट का 51 गर्ल्स का है, सारा कुछ बताएंगे, बस फॉर्मूला याद रख के जाना इसका और टेप देना जाके फॉर्मूले में सीधा, कोई ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। ऐसे ही जो है आपको डेली एवरेज मीन निकालना है या मीडियन, ज़्यादातर यही पूछ रहे हैं आपसे। एक जो है एक बार आया था मोड वाला, अगर मोड वाला समझ आए तो ठीक है, ना आए तो छोड़ दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मीडियन और मीन ये दो टॉपिक ही आते हैं इसमें से। नेक्स्ट जो चैप्टर है आपका लास्ट चैप्टर है प्रोबेबिलिटी, और ये वाले चैप्टर में से भी बहुत आसान क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, अगर आपको लॉजिक पता है, थोड़े से ज़्यादा मुश्किल नहीं है। एक जैसे बॉक्स है जिसमें नब्बे डिस्क है, numbered from one to ninety number भर रखे हैं। If one disc is drawn at random, उसमें से एक निकाल ली तो प्रोबेबिलिटी बतानी है कि it be a perfect square number, उसमें एक स्क्वायर नंबर होने की प्रोबेबिलिटी क्या रहेगी, एक नंबर जो पाँच से भाग हो सकता है उसकी प्रोबेबिलिटी क्या रहेगी। उसके लिए आपको पहले पता तो होना चाहिए नब्बे तक में कितने आते हैं, पाँच तक के नंबर जो पाँच से भाग हो जाएंगे, तो वो पता होगा तो आप इजीली इनको सोल्व कर सकते हो। ऐसे जो है यहाँ पे बीस बल्ब है जिसमें चार खराब बल्ब है, डिफेक्टिव पीस दे रखे हैं। वन बल्ब is drawn, एक बल्ब निकाला जाता है रैंडमली, तो प्रोबेबिलिटी बतानी है कि वो बल्ब डिफेक्टिव होगा तो कितने चांस है, नहीं डिफेक्टिव होगा उसके कितने चांस है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका ये एक पासे वाला, डाइस को, एक डाई को फेंका जाता है, प्रोबेबिलिटी बतानी है उसमें प्राइम नंबर आने का, इसके लिए आपको पता होना चाहिए प्राइम नंबर क्या होते हैं, ठीक है। उसके बाद में lying between two and six, उसके बीच, बीच, बीच में आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, ओड नंबर आने की प्रोबेबिलिटी क्या है। एक कार्ड है, ये सबसे ज़्यादा अब तक का सबसे पॉपुलर क्वेश्चन रहा है इस चैप्टर से, ये दो क्वेश्चन है कि ये और एक ये। मोस्ट ऑफ टाइम हमको यही मिले हैं एग्जाम में, मतलब लगभग जो है ना मैंने बत्तीस पेपर देखे पुराने सालों के, और उनमें से भाई लगभग पच्चीस पेपरों में ये दो क्वेश्चन में से जरूर आ रखा था, तो इनको अच्छे से करके जाना। देखो ये वाला है कि एक कार्ड को ड्रॉ किया जा, निकाला जाता है, बावन कार्ड का जो होता है उसमें प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि एक किंग जो है लाल रंग का एक किंग चाहिए या फिर एक फेस कार्ड हो तो उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी रहेगी। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे तीन बॉल्स लाल बॉल हैं, पांच काली बॉल हैं और इनको निकाला जाता है तो क्या चांस है कि वो रेड होगी, क्या चांस है कि वो रेड नहीं होगी। तो इस टाइप से जो क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। इनको ज़रूरी नहीं है कि इसमें दो ही पॉइंट बोले, इसमें वो अलग भी पॉइंट ऐड कर सकते हैं, एक्स्ट्रा चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं, बट मोस्टली टाइम मैंने सेम स्टेटमेंट के साथ इन क्वेश्चंस को देखा हुआ है, ठीक है। तो हो सकता है कि बार भी आ जाए तो इनको थोड़ा अच्छे से करके जाना। नेक्स्ट जो है देखते हैं, एक डाई को फेंका जाता है, प्रोबेबिलिटी बतानी है प्राइम नंबर की। जैसे हम ऊपर ही करके आए ना, ये वाला कहाँ गया डाई को, देखो यहाँ पे था एक प्राइम नंबर, तो ऐसे ही अलग करके भी क्वेश्चन को दे देते हैं कभी कभी, उन चीज़ों का ध्यान रखना तुम, ठीक है। मतलब ध्यान तो क्या ही रखना, समझ एक बार कर लिया होगा क्वेश्चन तो दिक्कत होनी नहीं है फिर।
The probability of an event that can not happen is fill in the blank such an event called, उसको हम क्या कहेंगे, तो वो हमको बताना, दो फिल इन द ब्लैंक भरने हैं। The probability of an event is greater than और इक्वल टू, तो कितनी हो-, होती है ये, एंड लेस देन और इक्वल टू, लेस देन में तो आएगी जीरो से कम नहीं हो सकती और ज़्यादा से ज़्यादा एक हो सकती है, ठीक है। A die is thrown once, the probability of getting an odd number is, तो कितने रहेगी, PE probability of event जो हमको इतनी देर की है, probability of event not E की हमको बतानी है कितनी रहेगी, तो पता ही है कैसे करना है, एक में से घटा दो, बच गई जो भी है zero point seven five. Next question देखो, दो डाइस को फेंका जाता है सेम टाइम पे, प्रोबेबिलिटी बतानी है कि उनके सम जो आएंगे उनके थर्टीन आने के चांस कितने हैं। एंड दो डाइस को फेंका जाता है सेम टाइम पे, उनके चांसेस कितने हैं कि वो डाइस जो है या तो बारह या उससे कम नंबर लेके आएगा। प्रोबेबिलिटी देखिए इवेंट की नहीं की प्रोबेबिलिटी बता दो कितनी है। तो इस टाइप से ये क्वेश्चन आएंगे आपके, और इनको अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना। देखो प्रैक्टिस का ही खेल है सारा, प्रैक्टिस नहीं करोगे और बहुत सारे तो ये बोलेंगे सर वीडियो लेट हो गई, ये हो गया, वो हो गया। देखो भाई वेबसाइट पे मैंने शुरू से जब हिंदी की वीडियो जो आई थी आपकी पहली वाली वीडियो जो एग्जाम हुआ था तब से बताते आ रहा हूँ भाई, वेबसाइट पे जा चले जाया करो, वेबसाइट पे विजिट कर लिया करो। इस वेबसाइट पर हमने लिख रखे हैं क्वेश्चन आपके लिए ताकि आप तैयारी सबसे पहले स्टार्ट कर सको, लेकिन तुम जाते ही नहीं हो यार, हम क्या करें, है ना। हमारा फर्ज है बताने का। गूगल पर जाओ, सर्च करो C C L chapter dot com. अगली क्लास में भी काम आएगी ये वेबसाइट, अब की अब की बार की बात नहीं है, आगे ट्वेल्थ तक ये वेबसाइट हमने बना रखी है, तो ये आपके काम आएगी। और हो सकता है आगे का भी हम अपडेट कर ले इसमें कॉलेज वगैरह का सिस्टम। फिलहाल हमने इतना ही कर रखा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सेक्शन में आके तुम सारे क्वेश्चन यहाँ से देख सकते हो लेटेस्ट वाले। उसके अलावा pdf खरीदनी है आंसर की के साथ में, शॉप वाले सेक्शन से खरीद सकते हो या फिर टेलीग्राम पे कांटेक्ट करके खरीद सकते हो। और ये मत सोचना भाई फ्री मिल जाएगी कहीं, तुम फ्री के चक्कर में हो। एक महीना लगा था इस pdf के आंसर, इसके जो है क्वेश्चंस के आंसर बनाने में, मतलब आंसर बना लिखने में तो थोड़ा सा टाइम लगा, लेकिन डिजिटल करने में बहुत टाइम लग गया था। डिजिटल कॉपी है ताकि तुम प्रिंट वगैरह भी कराते हैं कुछ स्टूडेंट, तो अच्छे से उनको समझ आ जाए, ऐसा ना हो कि नोका नहीं समझ आ रहा, धोखा नोका क्या लिखा हुआ वहाँ पे, तो वो गड़बड़ नहीं है, बिल्कुल डिजिटल प्रिंट में मिलेगी आपको, ठीक है। तो और साथ में एमसीक्यू वगैरह भी हैं, एमसीक्यू सब चीज़ें आपको इस वेबसाइट पे मिल जाएंगे। एमसीक्यू भी है प्रैक्टिस करने के लिए, क्वेश्चंस वगैरह भी सब कुछ है, तो विजिट जरूर कर लेना। और अगर चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि सारे अपडेट आपको इसी चैनल पर मिलते रहेंगे। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।